नमस्कार फ्रेंड्स, सॉनलेंटेक, सब पुचिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है, लाल से लिखे सस्क्राइब वटन को क्लिक कर लें और इस चनल को सस्क्राइब कर लें चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, इस चुड़ में हम बात करने वाले हैं, SBI CSP Portal पे बहुत ही अच्छी एक अपडेट हुई है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं और इस अपडेट से जो है केस्टमर को भी फायदा होने वाला है और CSP Honor को भी बेनिफिट मिलने वाला ह और साथ में हम बात करने वाले हैं, IMPS के बारे में जैसा कि आपको पता होगा, पिछले कुछ दिनों से IMPS डिश्टर्व था, तो उसके बारे में भी हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, वीडियो को सुरू करने से पहले आप अगर हमारे ब्लोग चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज मैंने उसका जो है link नीचे description में provide कर दिया है आप उस पे link पे click करके आप हमारे ब्लोग चैनल को subscribe करें और अपना support प्रदान करें तो चलिए हम वीडियो को topic पे आते हैं और बात कर रहे थे IMPS के बारे में और नए update के ब portal पे पहले अगर किसी का भी अगर IMPS अगर money transfer करते थे किसी भी other bank में तो किसी किसी का पैसा जो है कि damage success में चला जाता था तो उसमें problem यह होती थी कि उसका पैसा कब जो है हमारे CSP portal पे वापस आया है निकि उसका जो है कब confirmation होगा कि उसका पैसा जो है जिस account में हम ट्रांसफ किये हैं उस account में गया है यहा हमारे CSP portal पे वापस refund उस customer का करना होगा तो इसका जो है जनकारी exact जो जनकारी है वो हमें नहीं मिल पाता था अब यहाँ पे अच्छा खासा एक जो है facility को start कर दिया है bank ने यहाँ पे आप देख सकते है customer का जो है IMPS जो है damage success में पैसा गया था और यहाँ पे उसका message यहाँ पे प्राप्त हुआ है dear customer your IMPS transaction amount यहाँ पे mention किया हुआ है और date mention किया हुआ है और CSP outlet जो है उनका CSP outlet का नाम और location और यहाँ तक की CSP ID भी यहाँ पे दिया हुआ है और साथ में यहाँ पे reference number में दिया हुआ है यानि कि इस confirmation यह दिया गया है कि जो पैसा यहाँ पे साप साप लिखा हुआ है has been failed please visit the CSP outlet for the refund thought fingerprint जो भी आप damage success में fingerprint दिये है और जो mobile number का use करके आपने जो OTP verify किया था है उस mobile के थुरू आप जो है अपना पैसे जो है CSP outlet पे जाके अपना refund करा ले जो कि यहाँ पे एक नया जो है facility को bank ने यहाँ पे start किया ह और यह काफी अच्छा है क्योंकि इसका refund का customer को यहाँ पे message प्राप्त हो रहा है ऐसे में customer को पता चल जाएगा कि उसका पैसा जो है जिस account में डाला है उसमें transfer हुआ है या उसका refund आया है पहले किया था कि इसी चीज को पता करने के लिए हमें बार बार customer हमारे CSP outlet पे आता था कि हमारा पैसा जो है जहां पे डाले है उसमें नहीं गया है और CSP owner को परसानी यह होती थी कि उसको बार बार जो है उसको refund करके try करके वहां पे देखना होता था कि क्या उसका पैसा refund आया है report को check करना होता था तो यह problem अब जो है 100% solve हो गया है और customer को automatic ही पता चल कि उसका पैसा जो है जिस एकाउंट में डाला है damage success अगर हुआ है तो उसका पैसा refund होने वाला है तो और अगर हम IMPS की बात करें तो पिछले कुछ दिनों से जो है हमारा IMPS पोर्टल पे work नहीं कर रहा था था यानि कि time out में जा रहा था यानि कि हम IMPS के थुरू अगर किसी का भी money transfer करते थे या IMPS fund transfer करते थे वो नहीं हो पाता था जो कि अब जो है कल से वो properly work करने लगा है यानि कि आज के date में अगर किसी का भी अगर IMPS करेंगे तो ज्यादा तर पैसा हो success हो रहा है बिल्कुल पहले की तरह जो है IMPS अब वो work कर रहा है तो इस वीडियो में इतना है अगर यह आपको वीडियो थोड़ी सी भी अची लगी हो थोड़ी सी भी knowledgeable लगी हो तो वीडियो को like करें comment करें अपने group circle में share करें और आप हमारे ब्लॉक चैनल को subscribe नहीं किये तो प्लीज आप हमारे ब्लॉक चैनल को subscribe करें और अपना support प्रदान करें तब तक के लिए thank you ध अपडेट के साथ